हेलो फ्रेंद्स वेल्कुम तो माई यूट्यूब चैनल और इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी का अनलेसिस पॉर नेक्स बीड सब्सक्राइब करेंगे और यहां आपको लॉंट्रम करेक्शन दिख रहा है इसमें बाउंस बैक भी आएंगे और यहां तो हमने इस महिने इस महिने जो जो 20 मंत का जो आवरेज ता उसको टच के आए जो था 15,200 के आए रहा है उसके नीचे नेक्स सपोर्ट आता है वह है प्योट का जो है लगबग 16,500 के आरावंड तो यहां से एक बाउंस बैका सकता है जो निफ्टी को 16,500 के तरफ लेकर जा सकता है इन नेक्स मन्त और वहां से फिरते आपको इक वैली देखने मिल सकती इसका टार्गेट रहेगा तेरा आजार पास्तो यह जो 16,500 के लेवल है यह करण्ट लेवल से लगबग 700-800 पॉर है तो आपको एक अच्छी नसी रिवर्सल रहें तो आपको एक अच्छी नसी रिवर् लोज हुए है लगबग 500-500 गेन के साथ एक मिलेट है यह में एक लोगी चीज़े है तो आपको लगबग 500-500 के रैली हमने नीचले लेवल से देखिए लास्ट वीक हमने निफ्टी में लगबग 5.5% का लॉज देखातल 900 पॉइंट नीचे बंद हुए थे इस सबते हमने 400 पॉइंट की रैली भी किये है और यह रैली आगे चलके कंटिनी हो सकती कि उपर जो आवरेज आता है वो है 50 वीक और 20 वीक का और उसकी लेवल आते है सेम 16,550-650 के रहां तो वहां तक आपको एक बाउंस पाक देखने को मिल सकता है उसके तरफ जाने की कोशिश कर सकता है नीचे ले तरफ 15,300 का सपोर्ट रहेगा अगर उसके नीचे जाते है तो आपको जो है तो मार्केट में एक सकते हैं जिसमें टार्गेट रहेगा उसका मेडियम लॉंग तो तो नेक्स वीक और 15,300 के नीचे ही आएगी जब तक मार्केट 15,300 के नीचे नहीं जाता है तब तक आपको लॉंग वी रखने चाहिए या फिर एक डिप्स पे बाई करने चाहिए उसके स्टिक स्टॉप तो यहां हमने पिछले विक के ऊपर से सफोर्ट लेकर अधी जो है अगर इसके ऊपर निकलते हैं तो आपको जो शॉट्टन में या शायद मंडे को भी यह टार्गेट आ सकता है पहला टार्गेट रहेगा 15,970 उसके बाद में 16,300 का और वो फाइनल टार्गेट जो रहेग पहला जो टार्गेट रहेगा मेरा नेक्स विक के लिए वो रहेगा 15,950 उसके बाद में उसको पाढ़ करते तो 16,300 और उसके बाद में 16,600 के टार्गेट आपको आने वाले एक से दो हप्तों में देखने को मिल सकते हैं जीछे जैसे मैंने कहां मेजर सपोर्ट 15,300 है और आ अच्छी खासी गरावर मार्केट में आती हुए दिखेगी जो मार्केट को लेकर जाएगी 13,200 के लेवल के दरब इन में लांगर दांग अगले अपते के लिए लांग व्यू टार्गेट 15,950, 16,300 और 16,600 डाउनसाइड सपोर्ट 15,200, 15,300 और एक इमिडियेट सपोर्ट ज तरह काम करेगा 15,600 का लेवल आपको एज़ो स्टॉपलस रखना है जो शॉट टर्म ट्रेड है उनके लिए पहला टार्गेट 15,900 जो मुझे लगता है मंड़े के दिन ही आपको देखना हो मिलेगा उसके उपर जाते है तो 16,300 और उसके बाद में 16,600 टार्गेट आपको क्योंकि उसमें जब रहले आईगी आपको फ्यूचर के जैसे गेंस देखने को मिल सकते है और उसमें जोए तो टिके भी इतना नहीं रहेगा क्योंकि फियर रहेगा मार्केट में शॉटकोरिंग का तो उसके वज़े से आपको एक अच्छे का से गेंस देखने को मिल सकते ह क्यों लॉट से आप जो है तो 15,600 का जो कॉल ऑप्षिन है जुलाई सीरीज का कॉल ऑप्षिन उस पर आपको फोकस करना है उसमें इस पर वाय करना है आपके टार्गेट सेम रहेंगे 15,950 पर पहला प्रॉफित करना है 16,300 पर दूसरा प्रॉफित करना है और फाइन प्रॉ जो है तो बुक करना है और इसको टिप्स पर फिर से एक्मेलेट भी कर सकते हो तो यह मेरी स्टाइजी रहेगी नेक्स्ट विक के लिए और यहां जो है तो जो बुल से उनको सोड़ा सा रिलीव मिल करता है यहां अभी जो बीयर से बिने ने लेट शॉट किया था वो सभी होंगे तो यहां मार्केट में मेरा व्यू रहेगा कि शॉट नहीं करना है और लॉंग लेन लॉंग पोजिशन लेनी है वह भी स्टॉप लास के साथ तो आई होप सो कि यह आपके लिए लेगा तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए वीडियो को ज्यादा से को दिसक्रिप्शन में मिल जाएंगे और थैंकि पर वाचिं वाचिं दिस वेटिए